नमस्कार दोस्तों, AstroJan के इस वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे हाथ की बहुत ही इंपॉर्टेंट रेखा की, जिसे हम हृदय रेखा बोलेंगे। हाथ के अंदर सबसे जो पहली इंपॉर्टेंट रेखा होती है उसे हम कहते हैं जीवन रेखा, और दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट रेखा है उसे कहते हैं हम हृदय रेखा, और तीसरी जो रेखा है वो होती है मस्तिष्क रेखा। तो आज के टॉपिक में हम कवर करने वाले हैं हृदय रेखा के बारे में। हृदय रेखा को देखने से हम अनुमान लगा सकते हैं हृदय की स्थिति यानी कि हार्ट के बारे में। हृदय रेखा जो है वह इंसान के इमोशंस को दर्शाती है, यानी कि इंसान कितना भावनात्मक है ये आप हृदय रेखा को देख करके जान सकते हैं। इंसान का प्रेम के प्रति कितना समर्पण है ये भी आप हृदय रेखा को देख करके जान सकते हैं। हृदय रेखा को देख करके ये भी जान सकते हैं कि इंसान कितना आध्यात्मिक है, वह ईश्वर में कितना विश्वास रखता है। हृदय रेखा को देख करके आप ये भी जान सकते हैं कि इंसान कितना रोमांटिक है। हृदय रेखा को देख करके ये भी अनुमान लगाया जा सकता है कि इंसान कितना मतलबी है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज, जीवन में उत्साह जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। जीवन में उतार चढ़ाव आते ही हैं, लेकिन कौन इंसान कितने उत्साहित होकर के आगे जीवन में बढ़ेगा यह भी आप हृदय रेखा को देख करके जान सकते हैं। तो हृदय रेखा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है अगर आप हाथ की प्रिडिक्शन कर रहे हैं तो। तो चलिए दोस्तों, अब हम बिल्कुल भी देर नहीं करते और हृदय रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों अगर किसी के हाथ में हृदय रेखा बहुत ही शानदार है, अच्छा सा कर्व बनाए हुए है और वह ऊपर की तरफ जा रही है, जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये ऊपर की तरफ जा रही है और बृहस्पति और शनि पर्वत के बीच में रुक गई। ज़्यादातर हाथों में आपको ऐसी रेखा देखने के लिए मिलेगी। अगर इस रेखा की मैं पॉजिटिविटी की बात करूं तो ऐसे लोग बहुत ही उत्साहित होते हैं, दूसरे लोगों की केयर करते हैं। ऐसे लोग दूसरे लोगों के इमोशंस को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं और सबसे अच्छी बात, ऐसे लोग प्रेम में वफादार होते हैं, यानी कि रिश्ते बड़ी वफादारी के साथ निभाते हैं। अगर किसी से प्रेम करेंगे तो उसे वफादारी के साथ निभाएंगे। अगर इनकी शादी भी हो गई है तो अपनी वाइफ के साथ बहुत ही लॉयल्टी के साथ रहते हैं, ठीक है। और ऐसे लोग बाकी के रिश्ते जो होते हैं उन्हें भी बहुत अच्छे तरीके से निभाते हैं और ऐसे लोग हमेशा उत्साहित रहते हैं। जीवन की तरफ हमेशा इनका जो एटीट्यूड रहता है वो पॉजिटिव एटीट्यूड रहता है।
जीवन की परिस्थितियां अगर बिगड़ती भी हैं तो ऐसे लोग अपने आप को इकट्ठा करते हैं और उत्साहित होकर के फिर से आगे बढ़ते हैं। तो जीवन में कामयाब होने के लिए अगर आपके हाथ में ऐसी रेखा है तो आप जरूर कामयाब होंगे। ऐसे लोग बहुत अच्छे लीडर भी होते हैं। ये लोग खुद तो उत्साहित रहते ही हैं और दूसरे लोगों को अंदर भी बहुत एनर्जी डालते हैं आगे बढ़ने के लिए। चलिए दोस्तों, अब हम हृदय रेखा के कुछ और पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करते हैं। यदि किसी के हाथ में हृदय रेखा है और उसमें से एक रेखा जो है वह शनि पर्वत की तरफ जा रही है, यानी कि वी शेप बन रहा है या फिर वाई शेप बन रहा है, तो यहाँ पर अगर आप इस रेखा को गौर से देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक वाई मिलेगा। ठीक है, तो ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक होते हैं। सबसे अच्छी बात ऐसे लोगों की ये होती है कि ये लोग रोमांस और आध्यात्म में जो है वो अच्छे तरीके से बैलेंस कर लेते हैं। इन लोगों का प्रेम जो होता है वो आध्यात्मिक प्रेम होता है। ये लोग शरीर से प्रेम नहीं करते। यदि किसी के हाथ में हृदय रेखा दो मुख के अंदर डिवाइड हो रही है तो उसके अंदर शनि की और बृहस्पति की प्रॉपर्टीज आएंगी। तो ऐसे लोग बहुत ही अच्छे होते हैं, आप इन पर विश्वास कर सकते हैं और ऐसे लोग ज़्यादातर प्रेम विवाह करने में इंटरेस्टेड रहते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम दो मुखी रेखा को एक तरीके से एंटीना मानेंगे। इसकी रिसीविंग जो है वो दो पर्वतों की तरफ से आ रही है, तो ये बहुत ही अच्छी रेखा मानी जाती है। चलिए दोस्तों, हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा से एक और रेखा इस तरीके से निकल जाए और यहाँ पर त्रिशूल का साइन बन जाए तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। इसे एक तरीके का राजयोग भी बोला जाता है, यानी कि ऐसे लोग दिल से राजा होते हैं। ऐसे लोग ईश्वर में बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं। ऐसे लोग न्यायप्रिय होते हैं। ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा मन से शक्तिशाली होते हैं। ठीक है, जो लोग मन से शक्तिशाली होते हैं यानी कि वह कोई भी चाहत करेंगे उसे कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे लोग कभी भी हार नहीं मानते, इसीलिए इसे राजयोग बोला जाता है। ऐसे लोगों पर आप भरोसा कर सकते हैं। ये लोग जो वादा करते हैं उसे कंप्लीट करते हैं, क्योंकि ईश्वर ने इनके हाथ में ये प्रॉपर्टी डाल के भेजी है कि ये लोग कोई भी चीज़ करना चाहेंगे तो वह कर लेंगे। इनका ईश्वर में अटूट विश्वास और किसी भी काम को करने के लिए उत्साह, ठीक है, और, और जीवन में न्यायप्रिय होना इनकी जो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ होती है, इसीलिए इसे राजयोग बोला जाता है। क्योंकि अगर कोई रेखा दो मुखी या तीन मुखी हो जाती है तो इस केस के अंदर उसकी इंटेंसिटी जो होती है वह बढ़ जाती है। एक तरीके से ये मान लीजिए कि तीन मुख हैं रिसीविंग करने के लिए, तो ये एक एंटीना हो गया जो ज़्यादा एनर्जी को रिसीव कर पाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें शनि की प्रॉपर्टी भी आएगी, बृहस्पति की भी आएगी और यहाँ पे मंगल की प्रॉपर्टी भी आएगी। तो अगर हृदय रेखा पर तीन रेखाएं जो हैं वह बन रही हैं तो इसे हम बहुत ही शुभ मानते हैं और यह बहुत सारे हाथों में देखने के लिए मिलता है और ऐसे लोग बहुत ही उत्साहित होते हैं और जीवन में कभी हार नहीं मानते। चलिए दोस्तों, अब हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं।
यदि किसी के हाथ में हृदय रेखा बिल्कुल स्ट्रेट है, ये यहाँ तक भी स्ट्रेट जा सकती है या आगे भी जा सकती है, तो अगर स्ट्रेट है यानी सीधी है हृदय रेखा, तो ऐसे लोग प्रैक्टिकल होते हैं, स्वार्थी होते हैं, अपने प्रॉफिट के लिए ही काम करना पसंद करते हैं। इसकी पॉजिटिव पॉइंट ये होती है कि ये लोग वेल फोकस्ड होते हैं। इन्होंने अपने जीवन में कोई टारगेट्स बनाए हैं तो उसको पूरा करने के लिए ये इमोशंस को साइड कर देते हैं और अपने टारगेट के ऊपर वेल फोकस्ड हो जाते हैं। तो जीवन में कामयाब तो होते हैं, लेकिन इस कामयाबी में काफ़ी बार इनके रिश्ते जो है वह बिगड़ जाते हैं, क्योंकि इमोशनली जो है वह कम अटैच होते हैं ये लोगों के साथ और प्रैक्टिकली ज़्यादा होते हैं। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि किसी की हृदय रेखा कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ कर्व बना ले, तो ऐसे लोग जो होते हैं वो थोड़े से निराशावादी होंगे, ठीक है, सिचुएशन के आगे सरेंडर कर देंगे। इमोशनली जो होते हैं ये लोग काफ़ी ज़्यादा मतलब अपने आप को अलोन कर लेते हैं। तो ऐसे लोगों को लगातार मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। इन्हें बाहर से मोटिवेशन देंगे तब ये अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। तो काफ़ी नेगेटिव सोच रखने वाले होते हैं, हर चीज़ में थोड़ा नेगेटिव ही ढूंढते हैं, इन्हें पॉजिटिव नज़र नहीं आता। चलिए दोस्तों, हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा पूरी हथेली को कवर कर ले रही है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक और बिल्कुल स्ट्रेट है, ऐसे जो लोग होते हैं ना वो अपने लक्ष्य को पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं और किसी भी हद तक जा सकते हैं। ऐसे लोग पॉजिटिव वे में अगर कोई एम बनाते हैं तो उसे पाने के लिए अपने रिश्तों को दांव पे लगा देते हैं। तो अगर पॉजिटिव वे में रहेंगे तो काफ़ी कामयाब होंगे, लेकिन अगर यही नेगेटिव वे में चला जाएगा तो ये लोग काफ़ी नुकसान भी कर सकते हैं। तो क्योंकि ये वेल फोकस्ड रहेंगे, क्योंकि स्ट्रेट हैं, इनको जो इन्होंने ठान लिया है उसे करके ही रहना है, उसके लिए इन्हें किसी भी हद तक जाना पड़े। चलिए दोस्तों, हम थोड़ा हृदय रेखा को और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा जो है वह शनि पर्वत तक जा रही है और शनि पर्वत तक मुड़ जा रही है और इसमें कोई दो मुख नहीं है, एक ही मुख है, तो ऐसे लोग जो होते हैं ना वो लोग शारीरिक प्रेम करना पसंद करते हैं। यानी कि किसी इंसान को चाहेंगे तो उसको शरीर से चाहेंगे, सुंदरता को चाहेंगे। यहाँ पर एक और रेखा निकल जाती है तो फिर इनका प्रेम जो होता है वो आध्यात्मिक भी हो जाएगा, यानी कि वी बन गया, जिसे मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अगर शनि पर्वत तक रेखा गई है तो ऐसे लोग ज़्यादातर शारीरिक प्रेम करना पसंद करते हैं, बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, इमोशंस की थोड़ी कमी रहती है लेकिन इमोशनल होते हैं, ठीक है, लेकिन अपने इमोशंस को ये ज़्यादातर प्रैक्टिकल वे में लगाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये रेशो को मेंटेन कर लेते हैं, ऐसी बात नहीं है। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा यहाँ से निकली और सूर्य पर्वत तक ही पहुंची तो ये रेखा हम ज़्यादातर शुभ नहीं मानते, यानी कि ये थोड़ी सी शॉर्ट हो गई। अगर हाथ की रेखा शॉर्ट हो जाती है तो इसे शुभ नहीं माना जाता।
यदि ये बुध पर्वत तक भी पहुंच रही है तो उस केस के अंदर भी इसे हम ज़्यादा शुभ नहीं मानते। हृदय रेखा को पूर्ण होना चाहिए, जो कि बृहस्पति और शनि पर्वत के बीच में जाए और आगे जाके दो मुखी या तीन मुखी हो जाए तो बहुत अच्छा रहता है। और तकरीबन 90% हाथों में हमें इसी तरीके की रेखा देखने के लिए मिलती है। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। हृदय रेखा बहुत ही अच्छी है, साफ है, क्लियर है, लेकिन उसके अंदर छोटी-छोटी रेखाएं इस तरीके से काट दें उसको। अगर रेखा कट जाती है तो इसका मतलब यही होता है कि कहीं ना कहीं आपको इमोशनली हिकअप्स आएंगे, यानी कि इमोशनली आप कहीं ना कहीं चीज़ों से परेशान होंगे। इंसान जो है वो अपने आप को हमेशा इमोशंस के साथ जोड़ के देखता है। तो अगर आपकी जॉब के ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स आती है तो इमोशनली डिस्टर्ब हो जाएंगे, अगर आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आती है तो इमोशनली डिस्टर्ब हो जाएंगे। जीवन में कोई भी घटना होती है तो इंसान जो है वह इमोशनली डिस्टर्ब होता ही होता है। यदि छोटी-छोटी रेखाएं हृदय रेखा को काट दे तो वहां पर इंसान जो है वो इमोशनली डिस्टर्ब होता है। चलिए हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा के अंदर टुकड़े बने हुए हैं, कट लगे हुए हैं और ब्रेक हो के आगे बढ़ रही है, तो जिन हिस्सों में आपके ब्रेक्स लगे हैं तो यहाँ पर कहा जाता है कि इंसान को हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। अगर आप अच्छे तरीके से अपना चेकअप कराते हैं और अच्छी डाइट मेंटेन करते हैं और अगर आपके हाथ में इस तरीके से दिख रहा है तो थोड़ा सा इमोशनली आपको कहीं ना कहीं कोई रिश्ता टूटने की वजह से डिस्टरबेंस होगी, लेकिन अगर आपको पहले से बता दिया जाए तो आप उसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो चीज़ें काफ़ी हद तक अच्छी रह सकती हैं। दोस्तों, एक रेखा को देख करके सटीक अनुमान नहीं लगाया जाता, पूरे हाथ को देखा जाता है, हाथ में और भी रेखाओं को देखा जाता है। तो अगर कोई रेखा डिस्टर्ब है लेकिन बाकी की रेखा उसको अगर सपोर्ट कर देती है तो चीज़ें जो है वह स्मूथली गुजर जाती हैं और इसीलिए एस्ट्रोलॉजी इसमें हेल्प करती है। चलिए दोस्तों, हम थोड़ा हृदय रेखा को और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा इस तरीके से बनी और फिर टूट कर फिर आगे बढ़ गई तो यहाँ पर एक गैप आ रहा है, तो इस केस के अंदर कहीं ना कहीं इमोशनली कुछ ना कुछ ऐसा होगा जिससे आप डिस्टर्ब होंगे। हो सकता है कि कोई रिलेशनशिप आपका ब्रेक हो जाए, ठीक है, वो, वो हो सकता है किसी फ्रेंड के साथ भी हो, कोई रिलेटिव्स के साथ भी हो, या फिर आपकी क्लोज जो जिससे आप प्यार करते हैं उससे भी ये हो सकता है। लेकिन अगर ऐसा है तो थोड़ा बहुत हिकअप आएगा, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि हाथ के अंदर और भी रेखाएं होती हैं, उनको देख करके सटीक अनुमान लगाया जा सकता है कि एग्जैक्टली क्या होगा। तो एक रेखा को देख करके पूर्ण जानकारी नहीं हो सकती, लेकिन अगर यहाँ पर गैप है तो इसका मतलब है कि थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस तो आएगा ही आएगा। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा चेन टाइप की बन रही है, इस तरीके की चेन बनी हुई है।
अगर इस तरीके की हृदय रेखा आपको देखने के लिए मिलती है तो ऐसे लोगों पे भरोसा कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है, ये लोग धोखा दे सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि ये रेखा जो है वह डिस्टर्ब हो रही है, लेकिन जैसा मैंने बताया कि अगर किसी के हाथ में ये वाली जो रेखा है वो इस तरीके की है, लेकिन बाकी हाथ बहुत ही खूबसूरत है, उसके पर्वत उठे हुए हैं और बहुत सारी अच्छी रेखाएं भी हैं, तो ये जो इफेक्ट है वो काफ़ी कम हो जाएगा। तो एक रेखा को रीड करते हुए सारा अनुमान नहीं लगा सकते, लेकिन अगर हृदय रेखा चेन बनाती हुई आगे बढ़ रही है तो ऐसे लोगों पर भरोसा करना थोड़ा मुश्किल होता है। ये लोगों पर विश्वास करते हैं फिर ये धोखा दे सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा के ऊपर कोई क्रॉस बन जाए तो यहाँ पर इंसान थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा इमोशनली, या फिर उसे हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है। यदि हृदय रेखा के ऊपर कोई पॉइंट बन जाता है इस तरीके से, तो इस केस के अंदर भी इंसान थोड़ा सा हेल्थ को लेकर के प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, यानी कि बिंदु बन गया है। यदि हृदय रेखा के ऊपर कोई द्वीप बन जाए और फिर वह आगे की तरफ बढ़ जाए, तो जहां पर उसे पर द्वीप बनता है तो वहां पर रेखा डिस्टर्ब हुई है तो कोई ना कोई इमोशनली हिकअप्स आ सकते हैं। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा से कुछ रेखाएं निकल रही हैं इस तरीके से, छोटी या बड़ी, तो ऊपर की तरफ जाने वाली रेखाएं पॉजिटिविटी को शो करेंगी और नीचे की तरफ रेखाएं जो जा रही हैं ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके का इंपैक्ट शो करेंगी। शर्त यह है कि यहाँ पर रेखा काटनी नहीं चाहिए, अगर काटेगी तो उस टाइम पर जीवन की परेशानियां बढ़ेंगी। चलिए दोस्तों, हम थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। काफ़ी बार हाथ के अंदर सिर्फ आपको दो ही रेखाएं देखने के लिए मिलेंगी, तो इस केस के अंदर हम ये मान के चलते हैं कि हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा का विलय हो गया है, यानी कि हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा आपस में मिल गई हैं। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, ऐसे लोग बहुत ही स्वार्थी होते हैं, हर रिश्ते में प्रॉफिट और लॉस ढूंढते हैं, यानी कि इमोशंस कम होंगे, हमेशा प्रैक्टिकली रहेंगे। किसी से मिलेंगे तो ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस मीटिंग का क्या फ़ायदा है, ठीक है, अगर मैं कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ तो इसमें क्या फ़ायदा है। हमेशा प्रॉफिट और लॉस ये इमीडिएट कैलकुलेट कर लेते हैं। लेकिन इसका एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये जीवन में कामयाब बहुत होते हैं, क्योंकि जिस भी चीज़ का ये फोकस बनाएंगे उसे ये पा करके ही रहते हैं, क्योंकि वेल फोकस्ड हैं अपनी लाइफ में। जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में बताता हूं कि हाथ के अंदर देखने के लिए बहुत सारी रेखाएं चेक करनी पड़ती हैं।
काफ़ी बार हाथ की रेखाएं बहुत अच्छी होती हैं, लेकिन अगर पर्वतों की पोजीशन अच्छी नहीं है, ये उठे हुए नहीं है, या फिर हाथ गुलाबी नहीं है, ठीक है, हाथ कहीं से दबा हुआ है, उस केस के अंदर रिजल्ट जो है वो अप्रोप्रिएट नहीं मिलते। जैसे रिजल्ट रेखा को देने चाहिए वो नहीं देते। इसे मैं एक एग्जाम्पल से हमेशा समझाता हूँ कि पर्वतों को तो आप ये मान के चलिए कि वो है मिट्टी और रेखाएं जो है वो बीज। अगर मिट्टी अच्छी नहीं होगी और बीज अच्छा होगा तो आपको उतने अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। हाथ के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो देखी जाती हैं, हाथ की बनावट, हाथ के पर्वत और बाकी सपोर्टिंग लाइंस और बाकी मेन लाइंस, तभी एक अच्छी प्रिडिक्शन की जा सकती है। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि अब आप ये जान सकते हैं कि हृदय रेखा को देख करके हम क्या-क्या अनुमान लगा सकते हैं। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके हाथ के अंदर किस तरीके की रेखा है। और यदि आप हमारे astrologer से बात करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, और आप चाहें तो हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करके हमारे astrologer से बात या फिर चैट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मैं भगवान शिव और पार्वती से ये प्रार्थना करूंगा कि वह आपके जीवन की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। और आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भारत के बेहतरीन astrologer से बात करने के लिए अभी डाउनलोड करें AstroJan एप्लीकेशन। प्ले स्टोर पर क्लिक करें, सर्च में AstroJan टाइप करें और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाने के बाद आप जीमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर की मदद से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पर astrologer की लिस्ट आप चेक कर सकते हैं और जिस भी astrologer से आप बात करना चाहते हैं उसके आइकॉन पर क्लिक करें। उसके बाद astrologer का प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको दो बटन दिखेंगे, कॉल या चैट। अपनी सुविधा अनुसार बटन का सिलेक्शन करें। फिर उसके बाद आपको अपना वैलेट रिचार्ज करना होगा। रिचार्ज पर क्लिक करें और हमेशा फर्स्ट रिचार्ज ऑफर का प्रयोग करें। वैलेट रिचार्ज होने के बाद आप astrologer से कनेक्ट हो जाएंगे। तो बिल्कुल भी देर ना करें, अपनी समस्याओं के समाधान के लिए भारत के बेहतरीन astrologer से बात या चैट करने के लिए डाउनलोड करें जन जन के लिए AstroJan.